नमस्कार दोस्तों, मैं vinita sinha एक बार फिर अपने चैनल के माध्यम से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज हम जानते हैं Ajna Chakra को, जिसे संस्कृत में अजना और इंग्लिश में Third Eye Chakra कहते हैं। दोस्तों, ईश्वर ने हमें दो आंख दी है जिससे हम भौतिक दुनिया को देख सकते हैं और आनंद ले सकते हैं, पर इसके अलावे ईश्वर ने एक और आंख हमें प्रदान की है जिससे हम अपने भीतर देख सकते हैं, जिसे मन की आंख कहते हैं। और यही मन की आंख या तीसरी आंख जो है वह दोनों आईब्रो के बीच स्थित है। यह वाइट चमकदार या इंडिगो चमकीला चक्र है जो हमारे शरीर के अन्य सभी चक्रों में बैलेंस बनाए रखता है। Ajna Chakra जो है वह ब्रह्म ज्ञान और सूक्ष्म अनुभवों का सेंटर प्लेस है। Ajna Chakra के एक्टिवेट होने पर व्यक्ति में इंट्यूशन, इमेजिनेशन और सिचुएशन से निपटने की क्षमता होती है। दोस्तों, Ajna Chakra के एक्टिव होने से अनेकों फायदे हैं। इसकी शक्तियां असीमित है जिसे शब्दों में नहीं बताया जा सकता है। फिर भी कुछ बातें यहाँ मैं बताऊंगी। जैसे व्यक्ति के बौद्धिक क्षमता में तेजी हो जाती है। व्यक्ति सांसारिक माया मोह से ऊपर उठ करके जीवन आनंद की ओर बढ़ने लगता है। व्यक्ति में इमेजिनेशन पावर तेज हो जाती है। व्यक्ति में अनुमान लगाने की क्षमता परफेक्ट हो जाती है। व्यक्ति के थर्ड आई एक्टिवेट होने से अलौकिक शक्तियों का आभास होने लगता है। एक नई एनर्जी प्रवाहित होने लगती है जिसके कारण व्यक्ति की देखने और सुनने की पावर बढ़ जाती है। दोस्तों, थर्ड आई एक्टिव होने से इतने फायदे हैं, वहीं अगर इम्बैलेंस हो तो कई सारी शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक प्रॉब्लम होती है, जैसे हमेशा सिर दर्द का होना, आंखों से रिलेटेड प्रॉब्लम, कान से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, सही से नींद नहीं आना, दिमाग सही से काम नहीं करना, मेमोरीज पावर कमज़ोर हो जाना, हमेशा टेंशन में रहना, सच बोलने से डरना, कोई डिसीजन नहीं ले पाना, दिमाग में हमेशा कंफ्यूजन रहना, बात-बात पर इमोशनल हो जाना। तो आप सब अगर बिजनेस में सक्सेस होना चाहते हैं, लोगों की समझने की कला सीखना चाहते हैं, सही और जल्दी निर्णय लेने की क्षमता अपने आप में डेवलप करना चाहते हैं, दिमागी तौर पर अपने आप को मजबूत बनाना चाहते हैं, तो अपने Ajna Chakra को एक्टिव करें और बैलेंस करें।
अब हम जान लेते हैं Third-Eye Chakra को एक्टिव और बैलेंस कैसे कैसे करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में तीसरी आंख का एक विशेष महत्व है। इसे खोलने के लिए योग और ध्यान की विशेष प्रक्रिया रेगुलर करें। ओपन आई मेडिटेशन करें। किसी शांत स्थान में बैठकर अपनी नज़रों को एक जगह टिकाकर रखें और एक फोकस पॉइंट पे पूरा ध्यान अपना केंद्रित करें। इसे त्राटक विधि भी कहा जाता है। इस विधि का रेगुलर अभ्यास बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। दूसरी, रेकी से। यह सबसे आसान विधि है। इस साधना से तो आप 21 दिन में थर्ड आई खोल सकते हैं। इसके अलावा राजयोग मेडिटेशन से भी थर्ड आई एक्टिवेट कर सकते हैं। एवं Ajna Chakra एक्टिवेशन के लिए बीज मंत्र ओम की चैंटिंग डेली 21 मिनट करें, बहुत फायदे मिलेंगे। इसके साथ ही आप सब अपने खाने में पर्पल फूड जैसे ब्लूबेरी, बीटरूट, नट्स शामिल करें। अपने जीवन में घर में इंडिगो कलर का इस्तेमाल करें, जैसे घर में पर्दे ब्लू कलर के लगाएं, बेडशीट इंडिगो कलर का यूज़ करें। कुछ इंडिगो शेड्स के कपड़े भी आप पहने। और क्रिस्टल जेमस्टोन से एक्टिवेट करना चाहते हैं तो clear quartz, moonstone, amethyst, sapphire धारण करें। इसके साथ ही थर्ड आई एक्टिवेशन के लिए एरोमाथेरेपी में रोजमेरी या स्वीट पी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सब के साथ ही आप अपने आप को अफर्मेशन दें Ajna Chakra को एक्टिवेट करने के लिए, जैसे I open myself to accept my intuition and wisdom. I trust and follow my inner guidance. I use intelligence and intuition to see clearly. दोस्तों, Ajna Chakra में अपार शक्तियां और सिद्धियां निवास करती हैं, इसलिए व्यक्ति के Ajna Chakra एक्टिव होने से सभी शक्तियां जाग पड़ती है और व्यक्ति सिद्ध पुरुष बन जाता है। इसके साथ ही अब मैं विदा लेती हूँ, मिलती हूँ इससे आगे की चक्र की जानकारी के साथ। तब तक आप मेरे वीडियो को देखें।